मैं आपको पिछले तीस दिन का एक रीकप देना चाहता हूँ उसे आपको नए भारत की स्पीड और नए भारत का स्केल दोनों का पता चलेगा इधर मून मिशन सबर हुआ उदर भारत ने अपना सोलर मिशन लॉंच कर दिया भारत के प्रयास से ब्रिक्स कम्यूनिटी में छे नए देश शामिल हुए है साउथ आफरिका के बाद मैं ग्रीस गया था ये 40 सान में किसी भी भारतिय प्रधानमंत्री की पहली यात्रा थी इंडोनेसिया में भी अनेक वर्ल डिडर से मिटिंग हुई इसके बाद जी ट्वेंटी में इसी भारत मंदप में दुनिया के लिए बड़े बड़े फैसले लिए गए न्यू देल्ली डेक्लरेशन को लेकर हंड्रेट परसेंट सहमती इंट्रनेस्टन हेडलाइन बनी हुई है भारत की पहल पर अफ्रिकन यूनियन जी ट्वेंटी का स्थाई सदस्य के रूप में उसको सान मिला ग्लोबल बायो फ्यूल्स अलाइंस का नेतुरत्वी भारत ने किया पिछले तीस दिनों में एस्सी एस्टी ओबिश्य के लिए गरीबों और मिल्ल कास के लिए कई कदम उठाए गए पी एम विश्वकरमा योजना लॉंच की गई रोजगार मेला लगा कर बिते तीस दिन में एक लाग से जाना नवजवानों को केंद्र सरकार में गवर्मेंट जॉब दी गई है देश के नए संसद भण में पहला विधायक पास हुआ जिसने पूरे देश को घर्व से भर दिया है द्वारका में अशो भूमी इंट्रनेशनल कन्वेंशन सेंटर को हमने राष्ट को समर्पित किया है मद्य प्रदेश में ही रिन्यूबल एनर्जी आइटी पार्क एक मेगा इंडस्ट्रियल पार्क और छे नए अउद्री शेत्र पर काम शुरू हुआ है जितने भी काम मैंने गिनाए है इनका सीधा सम्मन युवाओं की स्किल्स से है युवाओं के लिए जॉब क्रियेशन से है